मैथ स्पेशल कोर्स में आप लोगों का स्वागत है। ये है MENSURATION का पार्ट नंबर 42। इससे पहले पार्ट 1 से लेकर के पार्ट 41 तक ऑलरेडी मैं प्रोवाइड कर चुका हूं और टोटल 410 क्वेश्चन कंप्लीट करा चुका हूं। इस वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 411 से यानी 411 से लेकर के 420 तक। इस टॉपिक से मैं टोटल 594 क्वेश्चन आपको कंप्लीट कराने वाला हूं, जिसमें से मैंने 1 से लेकर के वन फोर हंड्रेड टेन तक क्वेश्चन कंप्लीट करा चुका हूं। इस वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 411 से 420 तक के video solution, as well as आपको 594 क्वेश्चन मैं इस टॉपिक से कंप्लीट कराने के बाद ये टॉपिक एंड करूंगा। तो चलिए देर नहीं करते हुए हम स्टार्ट करते हैं सेशन को। क्वेश्चन नंबर 411 देखिए क्या दिया गया। The, the radii of a, the radii of a sphere and a right circular cylinder are 3 centimeter each, okay, their volume are equal, okay, then curve surface area of a cylinder each. अगर देखो क्वेश्चन देखोगे तो बहुत आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन में ये कहा गया कि एक स्फीयर है और एक क्या है हमारे पास सिलेंडर है। स्फीयर और दूसरा सिलेंडर है, दोनों की रेडियस सेम है क्योंकि 3 सेंटीमीटर दिया गया है ईच, यानी अगर इसकी रेडियस की बात करूं तो ये भी 3 है और ये भी 3 है। सेकेंड, इन दोनों का वॉल्यूम सेम है, अगर इसके वॉल्यूम को मैं we one मानूं और इसके वॉल्यूम को we to, तो दोनों क्या है सेम है, V one is equal to V two. ये क्वेश्चंस में दिया गया है, ये क्वेश्चन में दिया गया है, हम अपने से कुछ भी नहीं लिख रहे हैं, ठीक है। अब आते हैं, पूछा गया curve surface curve surface area of cylinder, इस सिलेंडर का हमें पूछा गया है कर्व सरफेस एरिया क्या हो। तो चलो वॉल्यूम आप जानते हो स्फीयर का वॉल्यूम क्या है, four by three pi R cube is equal to cylinder का वॉल्यूम क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच। क्यों मैंने आर ही लिखा, क्योंकि आर दोनों की जगह पे सेम था। तो चलो पाई से पाई कैंसिल, आर स्क्वायर से यहाँ पे आर कैंसिल हुआ तो सिर्फ एक आर बचा, यहाँ पे क्या बचा four by three R is equal to H, यहां तक हो गया। अब four by three into R की वैल्यू मैं यहां से उठा लूं, देखो क्यों, क्योंकि हमारे पास आर की वैल्यू 3 दी गई है। चलो मैं लिख देता हूं आर की value 3 is equal to H, यानी हाइट कितना आ गया 4 सेंटीमीटर हमारा हाइट आ गया। जब हाइट आ गया हमसे निकालना है curve surface area of cylinder. Cylinder का कर्व सरफेस एरिया क्या होता है टू पाई आर एच, तो टू इंटू पाई की वैल्यू बाईस बाई सेवन, रेडियस तो दोनों के केस में 3 ही था और हाइट कितना है 4। बस सोल्व कर लेते हैं, हमारा काम हो जाएगा। अब देखो सोल्व करने जा रहा हूं तो किस तरह से हम सोल्व करेंगे। देखो twelve, twelve into two twenty four, twenty four into twenty two by seven. अगर इसमें 22 को मैं लिख सकता हूँ ट्वेंटी टू इंटू इलेवन, ये कितना होगा twenty four into two forty eight into eleven upon seven. अब फोर्टी एट इलेवन का मल्टीप्लाई किसी भी नंबर में जानते हो क्या लिखूंगा, एट आठ चार बारह और चार एक पाँच, five twenty eight upon seven, five twenty eight upon seven आ गया हमारा आंसर। कौन सा आएगा आंसर, देखो मैं हाईलाइट कर देता हूं, कौन सा आंसर आएगा वो हम देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं ऑप्शन से। देखो ध्यान से, अब मैं यूनिट डिजिट चेक करूंगा एट किसका है, तो देखो सात पांच पैंतीस, पैंतीस और तीन अड़तीस, ये में भी हो सकता है। सात पांच पैंतीस तीन अड़तीस, ये भी हो सकता है। सात चौ अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन नहीं हो सकता। सात दूनी चौदह तीन सत्रह, सात तो यूनिट डिजिट है नहीं, ये दोनों का एट हो सकता है। अब किसी को चेक कर लूं तो देखो ध्यान से, इसको मैं चेक कर ले रहा हूं, मल्टीप्लाई करूंगा तो 420 प्लस पैंतीस, चार सौ बीस प्लस पैंतीस, चार सौ पचपन और तीन कितना हो गया अंठावन, यानी four fifty eight upon seven होगा, जबकि ये भी पॉसिबल नहीं है। तो कौन ऑप्शन हो गया, यही हो गया। क्यों? क्योंकि सात मल्टीप्लाई देखो 57 सही थ्री अपॉन सेवन है, पहले इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो 490 प्लस पैंतीस और ये तीन एक्स्ट्रा ऐड करूंगा तो कितना हो जाएगा, देखो 490 प्लस पैंतीस कितना हो गया 525, 525 और तीन कितना हो गया 528, यानी यही तो है 528 बाई सेवन। तो चलो इसको हमने आंसर कर दिया, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि हमारा जो मैच कर रहा था। तो फोर डबल वन का कौन सा आंसर हो गया, option number A correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए next question, question number four one two. The total surface area of a right circular cylinder with radius of the base is 7 centimeter and height इतना। Total surface area of cylinder, total surface area cylinder का होता क्या है, टोटल सरफेस एरिया सिलेंडर का होता है टू पाई इन टू पाई, रुक जाओ एक मिनट, मैं इरेजर ले लूं, यहां से लेता हूं, पेन ले लिया, ठीक है। टोटल सरफेस एरिया आप जानते हो टू, देखो टोटल सरफेस एरिया क्या लिखोगे, curve surface area plus area of top and bottom, area of top two into area of क्या लिखोगे, सर्किल। अगर मान लो बाय द वे याद नहीं आ रहा है, देखो मैं कैसे बोला हूं, ये सिलेंडर है, ये सिलेंडर है, सिलेंडर का मेरे को टोटल सरफेस एरिया निकालना है ना, तो टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, ये वाला कर्व वाला पार्ट, कर्व वाला पार्ट, कर्व सरफेस एरिया क्या होता है टू पाई आर एच, और प्लस अब कौन सा बचा, ये सर्किल ऊपर बचा और ये सर्किल नीचे बचा। एक सर्किल का एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर, तो दो सर्किल हैं तो दो से मल्टीप्लाई। अब इसमें कॉमन करना चाहो तो कॉमन कर सकते हो, two pi r into r plus two pi r into क्या हो गया, तो एच यहां से आया और आर यहां से आया। यानी मैं डायरेक्टली ये इतना भी लिखना नहीं चाहिए, आपको याद होना चाहिए फॉर्मूला, नहीं भी याद है तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो थोड़ी देर में। यानी टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, two pi r into r plus h. चलो मैं हटा देता हूं सारा कुछ क्योंकि मैं बता चुका हूं। तो total surface area of cylinder क्या होता है, two pi r into r plus h. चलो सोल्व कर लो, टू इंटू पाई की वैल्यू बाईस बाई सेवन इंटू रेडियस कितना है सात, क्योंकि रेडियस दी गई है, और हाइट कितना है ट्वेंटी, यानी सेवन प्लस ट्वेंटी। चलो सोल्व कर लेते हैं, सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, two into twenty two into कितना हो गया ट्वेंटी सेवन। अब देखो मैं मल्टीप्लाई कैसे करूंगा, इसका मल्टीप्लाई करूंगा तो fifty four, fifty four into twenty two. अब देखो यार फोर इंटू टू एट, एक ही ऑप्शन में यूनिट डिजिट चेक करो, यूनिट डिजिट 8 होगा ना इसका, तो देखो किसमें ऑप्शन में आ रहा है, एक ही ऑप्शन में आ रहा है 8, बाकी ये तीनों ऑप्शन में तो है नहीं, यहाँ पे 0 है यूनिट डिजिट, तो एक ही ऑप्शन सही है, तो option number D is the right answer of this question. Check करने की जरूरत नहीं, फिर मल्टीप्लाई भी करनी है ना, तो देखो मैं कैसे करूंगा, इसको मैं 2 दे दूं तो 54 इंटू टू इंटू इलेवन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा 108 इंटू इलेवन, मल्टीप्लाई कर लो, 8 8 कितना हो गया 1 और 1, आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 413 देखते हैं। 413 क्वेश्चन क्या दिया गया है। देखिए क्या दिया गया, the radius of a base and curve surface area of a right circular cylinder radius R unit and curve surface area इतना है। ठीक है, मैं एक मिनट देख लूं कि मेरा चार्जर, चलो एक मिनट मैं चार्ज को, चार्जर को इंक्लूड कर लेता हूं। ठीक है, चलिए चार्जर डिस्चार्ज हो गया था, लैपटॉप चार्ज लगा दिया हूं। अब देखिए हमारे पास रेडियस सिलेंडर का दिया गया था, रेडियस आर है और इसका कर्व सरफेस एरिया दिया गया फोर पाई आर एच। तो हमें पूछा गया हाइट ऑफ ए सिलेंडर, जो क्वेश्चन दिया गया उसके अकॉर्डिंग हम बढ़ेंगे, हमारा काम आसान हो जाएगा। सबसे पहले हमारे पास कर्व सरफेस एरिया दिया गया ना, कर्व सरफेस एरिया होता क्या है सिलेंडर का, two pi R H. Let suppose मैंने ऐसे बोल दिया कि ये सर, सिलेंडर है, इस सिलेंडर का रेडियस आर है और ये जो हाइट है ये कैपिटल एच है, और वो किसके बराबर, कर्व सरफेस एरिया दिया गया है यहाँ पे क्वेश्चन में, मैं हाईलाइट भी कर देता हूं ताकि आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो। तो वो कितना है फोर पाई आर एच के बराबर, और क्योंकि रेडियस आर दिया गया था इसीलिए मैंने इसको आर लिया हूं, इसीलिए मैंने यहाँ पे आर लिया हूं। चलो पाई आर से पाई आर कैंसिल, यहां से 2, यानी हाइट क्या मिला सिलेंडर का, ये सिलेंडर की जो क्या थी हाइट थी, तो हाइट मिल गया हमें कितना टू एच। अब आगे बढ़ते हैं, हमें पूछा गया है height of a cylinder, height of a cylinder कितना हो गया टू एच यूनिट, कौन सा आंसर मैच कर गया ऑप्शन नंबर डी। देखो यहाँ पे h is equal to two H, तो यहाँ पे टू एच। फोर वन थ्री का कितना हो गया डी करेक्ट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question, question number 414, a hemisphere bowl has 3.5 centimeter radius. It is painted inside as well as outside. The cost of painting at the cost of painting the cost of painting it at the rate of five five per 10 square centimeter will be. अब देखो क्वेश्चन आसान है, क्वेश्चन की लैंग्वेज से आप डरना नहीं है। देखो हमारे पास एक हेमीस्फेयर बाउल है, इस तरह से हेमीस्फेयर बाउल है। कहा गया है इसमें ये कहा गया है, मैं कलर चेंज कर लेता हूं, इसमें ये कहा गया है कि इसको पेंट करना है inside as well as outside, यानी आउटसाइड एज वेल एज क्या, अंदर वाला इनसाइड। आउटसाइड और इनसाइड दोनों पेंट करना है। तो बताओ इनसाइड का एरिया क्या होता है, 2 पाई आर स्क्वायर इनसाइड का, और आउटसाइड का एरिया क्या होता है, ये इनसाइड है, ये आउटसाइड, आउटसाइड भी वही होगा कर्व सरफेस एरिया के बराबर 2 पाई आर स्क्वायर। ओवरऑल इसका पेंट वाला, पेंट करने का एरिया कितना होगा, तो 4 पाई आर स्क्वायर। सिंपल सा लॉजिक है, डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं थी। अंदर का पेंट करोगे तो 2 पाई आर स्क्वायर, क्योंकि कर्व सरफेस एरिया पेंट होगा, और बाहर का करोगे तो कर्व सरफेस एरिया होगा। यानी घर में एक कटोरी है, कटोरी को अंदर और बाहर पेंट करना है। देखो सिंपल प्रैक्टिकल वे से मैं समझा रहा हूं, प्रैक्टिकल देखो, आपके घर में एक प्रैक्टिकल देखो समझो, घर में आपके पास एक कटोरी है, ठीक है, उस कटोरी को आपको पेंट करना है, पेंट करना है अंदर भी और बाहर भी। तो बताओ बाहर वाला कटोरी का पेंट करोगे ये वाला, और अंदर वाला कटोरी का ये पेंट करोगे, जो खाली वाला पोर्शन है वो तो पेंट नहीं होगा ना, ये वाला तो पेंट होगा नहीं। तो अंदर का कर्व सरफेस वाला पार्ट का एरिया और बाहर वाले कर्व सरफेस का पार्ट का एरिया, यानी जो पेंट करना है अंदर बाहर उसका एरिया क्या हुआ, फाइनली फाइनली एरिया हुआ ये 4 पाई आर स्क्वायर। आई होप आपको ये समझ में आ गया। तो देखो ध्यान से, चलो सोल्व कर लेते हैं। देखो ध्यान से, अब समझो बात को। 4 इंटू पाई की वैल्यू बाईस by seven into radius three point five into three point five, ये तो हो गया। ये क्या आया, इतना सेंटीमीटर स्क्वायर पेंट करना है। अब यहां पे देखो खुद समझो, देखो ध्यान से, पूछा ये नहीं गया, पूछा गया द कॉस्ट ऑफ पेंटिंग। अब देखो यहां पे लिखा गया है 5 पर 10 स्क्वायर सेंटीमीटर। अब देखो यानी 10 स्क्वायर सेंटीमीटर का कॉस्ट कितना है, 5 रुपए, यही दिया गया ना। 10 सेंटीमीटर स्क्वायर का कॉस्ट 5 रुपया, तो 1 सेंटीमीटर का स्क्वायर का कॉस्ट कितना होगा, फाइव बाई टेन रुपीज। हमारे पास इतना सेंटीमीटर स्क्वायर है ना, हमारे पास इतना सेंटीमीटर स्क्वायर पेंट करना है, तो बताओ एक यूनिट की वैल्यू, तो इतना यूनिट की वैल्यू इंटू क्या, फाइव बाई टेन, इतना क्या आ गया, रुपीज आ जाएगा। बस इसी को हमें क्या करना है भाई, सोल्व करना है। हमें सिर्फ इसको सोल्व करना है और हमारा काम आसान हो जाएगा। मैं कलर चेंज कर लेता हूं ताकि आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके, ठीक है। चलिए देखिए कैंसिल अब मैं करने जा रहा हूं, कैसे, यहां से हटाओ ये 10 हो गया, यहां से हटाओ ये 10 हो गया, 7 से 5 टाइम्स में, ठीक है। अब देखो ध्यान से, 5 इंटू फाइव कितना होता है, 25, 25 से ये 100 4 टाइम्स में चला जाएगा, 5 से 2 टाइम्स में, 5 से 7 टाइम्स में, 4 से ये 4 कैंसिल, 2 से ये कितना हो गया 11, यानी यहाँ पे 11 हुआ, यहाँ पे 7, 11 इंटू सेवन डेट मीन्स कितना हुआ 77 रुपीज। और 77 रुपीज आंसर कौन सा आ रहा है हमारा, देखो हमारा 77 रुपीज आ रहा है, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो, 414 का ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कलर मैं चेंज कर लेता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर 415 आते हैं, देखते हैं क्या दिया गया है। The volume of a right circular cone which is obtained from a wooden cube of edge 4.2 dm, dm मतलब decimetre, wasting minimum amount of wood is. देखो सबसे पहले मैं आपको समझाना चाहूंगा, ये क्वेश्चन दो बार रिपीट किया गया है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना और जो मैं कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूं वो चीज ध्यान से सुनिएगा। हमें ये का, क्या कहा गया है कि एक लंब वृत्तीय शंकु का आयतन जिसे इतना सेंटीमीटर के लकड़ी के घन से बनाया गया है, तो जिसमें कम से कम लकड़ी व्यर्थ हुई हो। जैसे देखो हमें एक क्यूब है, देखो ध्यान से समझो बात को, हमें एक क्यूब है, इस क्यूब का एज, इस क्यूब का क्या दिया गया है हमारे पास, देखो ध्यान से, एज दिया गया है, यानी कि कितना है 4.2 डीएम, डीएम मीन्स डेसीमीटर, ठीक है। कभी भी एग्जामिनर आपको डीएम देगा decimetre, MM, MM means millimetre, M कहा यानी कि मीटर, तो ये सारी चीजें आपको पता। अब देखो ध्यान से, अब कहा जा रहा है कि इस क्यूब से हमें क्या बनाना है, राइट सर्कुलर कोन, यानी हमें एक कोन बनाना है, हमें एक क्या बनाना है, इस तरह से कोन बनाना है, लेकिन एक मेंशन किया गया है एक ऐसा कोन बनाना है जिसमें वेस्टिंग जो लकड़ी, क्योंकि ये लकड़ी का ये जो क्यूब था, ये घन, ये लकड़ी का था, हमें इससे ये बनाना है और कम से कम हमारा जो लकड़ी है वो खराब हो, यानी कम से कम लकड़ी व्यर्थ हो, ये कहा गया है। तो समझो बात को, यहां पे समझाना चाहूं कि जो ये 4.2 आया ना, देखो ध्यान से समझो बात को, ये 4.2 एज है, तो जो इसकी रेडियस आएगी, ये इसका रेडियस, रेडियस जो होगा कोन का वो इसका आधा होगा, यानी जो एज है उसका हाफ होगा। तो हाफ क्या हो जाएगा तो बताओ, तो 4.2 डिवाइडेड बाई 2 यानी कि 2.1 डीएम। अब आगे बढ़ते हैं, जो ये हाइट होगी कि कम से कम मिनिमम लकड़ी खर्च हो, देखो ये कॉन्सेप्ट है, हाइट जो होगी वो इसी के बराबर, क्योंकि ये जो हाइट जो होगी ना ये इसी के बराबर होगी, तो हाइट ये वाला लेंथ के बराबर, तो हाइट कितना हो जाएगा 4.2 डीएम। और हमसे पूछा क्या क्या है, उसका वॉल्यूम निकालना है। वॉल्यूम, वॉल्यूम कोन का क्या होता है, one by three pi R square.
अब एक ही समझो बात को, क्योंकि हमारा जितने भी ये टर्म्स आ रहे हैं वो क्या आ रहे हैं, डेसीमीटर में ही आ रहे हैं, तो हमें चेंज करने की तो जरूरत है नहीं। चलो one by three into pi की वैल्यू बाईस by seven into radius two point one into two point one, क्योंकि रेडियस हमारे पास यहाँ है। और ये याद रख लेना क्योंकि ये दो जगह काम आएगा। एक बार और पूछा गया था कि जो इसकी रेडियस होगी कोन की वो इसके एज के हाफ हो जाएगी, और हाइट क्या होगा, हाइट जो होगा वही इसके एज के बराबर, क्योंकि ये सारे जगह क्या है सेम है, क्यूब है तो हर एज क्या होगा सेम होगा। बस इसी को सोल्व करना था, सोल्व कर लेते हैं। इंटू हाइट कितना है 4.2। चलो मैं सोल्व करने जा रहा हूँ, देखो कैसे सोल्व करेंगे। 7 से काटूंगा तो ये 0.3 हो जाएगा, 3 से इसको काटने जा रहा हूँ, 3 से तो 0.7 हो जाएगा। अब मल्टीप्लाई कर लूँ यार, देखो मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, देखो मल्टीप्लाई कैसे करता हूँ। 22 में 4.2 का मल्टीप्लाई करने जा रहा हूँ, देखो ध्यान से, 22 में 4.2, चलो 22 में into four point two into zero point three into zero point seven, छोड़ दो मैं उतना नहीं करूंगा। देखो मैं कैसे करता हूं, ध्यान से देखो, मैं ऐसे करने जा रहा हूं, बाईस चौ अट्ठासी और बाईस दूनी चौवालीस, अट्ठासी प्लस फोर, लेकिन उतना क्यों करूं यार, पहले इसको मल्टीप्लाई करूं। देखो ध्यान से, मैं ऐसा क्यों ना करूं कि मैं इधर शॉर्ट में चला जाऊं, तो इसको मैं इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो तीन दूनी छः और एक सौ छब्बीस हो जाएगा, और दो एक अंक पे डेसिमल, एक अंक पे डेसिमल, दो अंक पे डेसिमल, one point two six into zero point seven ये रहा। अब जीरो पॉइंट सेवन सात छः के बयालीस, फोर कैरी बारह सते चौरासी, चौरासी और चार अट्ठासी, दो और एक तीन अंक पे डिजिट के बाद जीरो पॉइंट इतना इंटू इसमें बाईस का मल्टीप्लाई करना। अब ये तो थोड़ा सा आपको रेलिवेंट थोड़ा सा दिक्कत आ रही है, कितना अप्रोक्सीमेट आएगा, 22 से थोड़ा सा कम आ जाएगा यार, 19 पॉइंट समथिंग आएगा। मैंने कैसे सोच लिया ये भी बता रहा हूं, देखो ध्यान से, खुद सोचो, देखो ध्यान से। लेट सपोज, देखो मैं बता रहा हूं, मैं कभी भी पूरा कैलकुलेशन पे फोकस नहीं करता। हमारे पास ये है ना, देखो ध्यान से, मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, 22 इंटू zero point eight eight two से मल्टीप्लाई करना। अरे इसको भूल जाओ यार, इसको मैं 22 इंटू इसको, इसको मैं लेट सपोज 1 भी मानूं तो ये 22 होगा, यानी अगर मैं इसको एक्यूरेट 1 मानूं तो 22 होगा, और आंसर 22 से तो छोटा आएगा ना। तो देखो 22 से छोटा ये नहीं है, 22 से छोटा ये बड़ा है, ये भी बड़ा है, एक ही ऑप्शन 22 से छोटा है, तो option number B is the right answer. क्यों मैं पूरा कैलकुलेट करूं, समझ गए, मैं कभी भी पूरा कैलकुलेट नहीं करता हूं।
तो आई होप आप समझ गए होंगे कि मैं किस तरह से कैलकुलेशन करता हूं और ये क्वेश्चन का आंसर आ गया, यानी 415 का आंसर क्या हो जाएगा, बी करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 416। देखो 416 क्या दिया गया है, a right, a right triangle with side 9, 12 and 15 centimeter is rotate about the side of 9 centimeter from a cone. The volume of a cone so formed is. यार देखो ये क्वेश्चन आसान हो जाता है, कैसे, वो चीज देखो। अब देखो मेरे को एक चीज तो पता चल रहा है ना कि राइट ट्रायंगल है, क्योंकि कहा गया है राइट एंगल ट्रायंगल, जिसमें लेट सपोज ये ले, ये 9 है, मैं मान लेता हूँ ये है 12, तो ये डेफिनेटली ये हाइपोटेनस होगा। 9 और 12 किसी को मान सकते हो। हमें रोटेट किसके अलोंग करना है, देखो ध्यान से, हमें रोटेट 9 सेंटीमीटर के अलोंग करना है, यानी इस, इसके अलोंग रोटेट करना है। जब इसको हम रोटेट करेंगे, जब इसको हम रोटेट करेंगे तो इस तरह से डायग्राम बनेगा। रोटेट करेंगे तो इस तरह से कोन बन जाएगा। तो रोटेट करने पे कोई फर्क ही नहीं पड़ा, क्योंकि वही हाइट तो यही रहेगी, हाइट तो यही रहेगी, और ये क्या बनेगी उसकी रेडियस, और ये क्या बन जाएगा हाइट। इस तरह से कोन को रोटेट करेंगे। हमसे पूछा गया volume of a cone, volume of a cone क्या होता है, one by three pi R square H. तो one by three into pi, pi की वैल्यू बाईस बाई सेवन। रेडियस, इस केस में रेडियस अब क्या हो जाएगा, क्योंकि रोटेट करोगे ऐसे, ऐसे रोटेट करोगे तो ये वाला रेडियस होगा कितना, बारह, twelve into twelve into height, height कितना हो जाएगा 9। बस सोल्व कर लेते हैं, देखो ध्यान से। अब इसको कैलकुलेशन ही तो है और कुछ तो मेरे अकॉर्डिंग नहीं है इसमें कि आपको दिक्कत डिफिकल्ट, डिफिकल्टी फेस करनी पड़े। चलो 3 से ये 3 टाइम्स में, अब क्या होगा, पाई के जगह पे पाई ही है आंसर में, तो यहाँ पे रहने दो इसको, पाई ही सपोज रहने दो, बस इसको मल्टीप्लाई करना है। बारह बारह कितना होता है, twelve into twelve one forty four into three into pi से टू बयालीस और एक तिरालीस, यानी फोर थर्टी टू पाई। चलो देखो यहाँ पे आंसर कौन सा मैच कर रहा है, फोर थर्टी टू पाई एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है, यानी option number A correct answer हो जाएगा। बाकी इस क्वेश्चन में कुछ था नहीं ऐसा जो डिफिकल्टी फेस करनी पड़े। चलिए क्वेश्चन नंबर 417, 417 पे देखते हैं। The volume of a largest right circular cone that can be cut outside a cube of edge 7 centimetre. अभी इससे पहले मैंने बोला था ना कि दो बार क्वेश्चन पूछा गया, वही वाला क्वेश्चन है कि हमारे पास एक क्यूब है, देखो ध्यान से, हमारे पास एक क्यूब है, इस क्यूब से हमें एक राइट सर्कुलर कोन काटना है।
इस क्यूब से हमें ये कोन, इस क्यूब से, ये जो क्यूब है ना, इस क्यूब से हमें ये कोन काटना है, वो भी लार्जेस्ट, वो भी क्या है, लार्जेस्ट काटना है। इस क्यूब की एज दी गई है सेवन, तो मैंने बताया था ये रेडियस क्या होता है, इसका रेडियस क्या होगा, इस सेवन का हाफ हो जाएगा, एज बाई टू मैंने बताया था, यानी थ्री पॉइंट फाइव या सेवन बाई टू रहने दो। और हाइट जो ये एज, क्योंकि ये भी एज सेवन ही होगा क्योंकि क्यूब है, तो ये जो हाइट इसके बराबर ही हो जाएगा, यानी हाइट कितना होगा सेवन, जब हम लार्ज क्यूब, लार्ज कोन काटेंगे तो। चलो बस हमें क्या निकालना है, कोन का वॉल्यूम। इस कोन का वॉल्यूम होता क्या है, one by three pi R square H. Solve कर लेते हैं, देखो ध्यान से, one by three into pi की वैल्यू बाईस by seven into R square seven by two into seven by two into height क्या है सेवन, एक सेवन से एक सेवन कैंसिल, दो से ये इलेवन टाइम्स में। अब देखो मैं मल्टीप्लाई करने जा रहा हूँ, seven into seven forty nine, यहाँ पे देखो इंटू इलेवन अपॉन नीचे क्या रह गया थ्री इंटू टू सिक्स। अब मल्टीप्लाई इलेवन का आसान होता है नाइन, नाइन प्लस फोर थर्टीन और एक फाइव अपॉन सिक्स, सिक्स से मैं भाग देने जा रहा हूँ। देखो सिक्स एट जा, सिक्स एट जा कितना होगा फोर्टी एट, यानी एट स्टार्टिंग जो होगा वो एट से होगा, ये थर्टीन से हो रहा है, ये इतना से हो रहा है, ये इतना से हो रहा है, एक ही ऑप्शन है एट से स्टार्टिंग, तो ऑप्शन नंबर सी। पूरा कैलकुलेट मत करो यार, अगर कैलकुलेट कर रहे हो तो डायरेक्शन में देखो, सिक्स एट जा forty eight, forty eight fifty nine बचा, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, यानी एट्टी नाइन पॉइंट समथिंग आएगा, एक ही ऑप्शन है। लेकिन मैं पूरा कैलकुलेट नहीं करता हूं, पहले ही नंबर से पता चल गया कि हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर वन एट, फोर वन एट पे आते हैं। देखिए क्या दिया गया, by melting two solid metallic sphere of radius one centimetre and six centimetre, a hollow sphere of thickness one centimetre is made. Okay, the external radius of a hollow sphere will be. देखो यार क्वेश्चन मेरे को अच्छा लगा, देखो कैसे, हमारे पास दो सॉलिड मेटालिक स्फीयर है, एक स्फीयर दूसरा स्फीयर, एक की रेडियस वन दी गई है, दूसरे की रेडियस सिक्स दी गई है। इससे हमें, इसको हमें क्या करना है, इन दोनों से मेल्ट करना है, मेल्ट नहीं करना है ना, हाँ मेल्ट ही करना है, बाई मेल्टिंग टू, इन दोनों को मेल्ट करके हमें एक क्या बनाना है, हॉलो स्फीयर। हॉलो का मतलब क्या होता है, खोखला स्फीयर बनाना है कि अंदर से वो क्या हो, खोखला, जिसकी थिकनेस, थिकनेस दी गई है, यानी थिकनेस कौन सी, ये वाली थिकनेस का मतलब क्या होता है, इसको हम बोलते हैं थिकनेस।
जिसकी थिकनेस क्या दी गई है, वन, जिसकी थिकनेस दी गई है वन, तो हमें पूछा गया है external radius of a hollow sphere. Let suppose देखो एक्सटर्नल रेडियस, एक्सटर्नल रेडियस का मतलब क्या है कि ये सेंटर है तो सेंटर से यहाँ तक एक्सटर्नल रेडियस। लेट सपोज मैं अंदर वाला यहाँ वाला पार्ट को मैं एक्स मानूं, ये वाला ये है वन, तो एक्सटर्नल रेडियस क्या हो जाएगा, एक्सटर्नल रेडियस ये टोटल कितना हो जाएगा, एक्स प्लस वन। अब आते हैं बात, और अंदर वाला रेडियस हमने क्या माना, एक्स, ठीक है। अगर ऐसे नहीं समझ में आता, एक्स नहीं मानना चाहते तो देखो दूसरा मान लो, मैं इरेजर ले लेता हूं, देखो ध्यान से, एक्स नहीं मानना है ना यार, तो एक्स नहीं मानना तो आर मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो इंटरनल रेडियस आर मान लोगे तो एक्सटर्नल यहां से यहां तक रेडियस, एक्सटर्नल रेडियस क्या हो जाएगा, आर प्लस वन। अब देखो ध्यान से, इसका क्योंकि मेल्ट करने पे वॉल्यूम सेम होगा तो इनका डायरेक्टली मैं लिखूं four by three pi R cube होगा, तो वन का क्यूब वन, सिक्स का क्यूब दो सौ सोलह, यहां तक हो गया। यहां तक तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है अकॉर्डिंग टू मी कि यहां तक किसी को नहीं प्रॉब्लम, क्योंकि स्फेयर है खोखला, तो फोर बाई थ्री पाई क्या होगा, कैपिटल आर, देखो कैपिटल आर का क्यूब माइनस स्मॉल आर का क्यूब। अब देखो ध्यान से, फोर बाई थ्री पाई से four by three pi cancel, यहां पे कितना हो गया two one seven is equal to R cube, capital R कौन सा है ये, ये क्या है R plus one, R plus one, R plus one का whole cube minus small R क्या था, स्मॉल आर आर ही है, यानी आर का क्यूब। अब यहां तक हो गया। अब चाहो तो इसको हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे ब्रेक करके सोल्व कर सकते हैं, लेकिन मैं बोलूंगा ना एक और तरीका समझो, क्यों मैं इसको वेस्ट करूं, क्यों मैं इसको निकालूं सोल्व करके क्वाड्रेटिक बना करके। देखो ध्यान से, क्योंकि मेरे पास ऑप्शन तो है ना भाई, एग्जाम में तो ऑप्शन का खेल है, ऑप्शन तो दिया होगा। देखो ध्यान से, अब मैं आता हूं यहाँ पे, देखो ध्यान से, ये क्या है एक्सटर्नल रेडियस, एक्सटर्नल रेडियस कितना है आठ, और एक्सटर्नल रेडियस है कितना आर प्लस वन, तो आर प्लस वन आठ, तो आर इज इक्वल टू कितना हो गया, यहां से माइनस हो जाएगा यानी सात। आर की वैल्यू सात रखने पे क्या है, आ रहा है सात का क्यूब, सात का क्यूब कितना होता है यार थ्री फोर्टी थ्री माइनस, सॉरी यहाँ पे आर प्लस वन, आर रखूंगा सात तो ये आठ होगा, आठ का क्यूब पांच सौ बारह माइनस सात का क्यूब, सात का क्यूब थ्री फोर्टी थ्री। क्या ये मैच कर रहा है? नहीं मैच करेगा ना, नाइन आएगा, यूनिट डिजिट ही नहीं मैच किया, जबकि आना चाहिए, यानी ये ऑप्शन नहीं हो सकता। अब नौ के जगह पे रखूं, एक्सटर्नल रेडियस कितना है नौ, क्योंकि जो निकालना है वही दिया रहेगा ना ऑप्शन में। एक्सटर्नल रेडियस है क्या आर प्लस वन, क्योंकि हमने एज्यूम किया था। यहाँ पे देखो, मैं हाईलाइटर भी लगा देता हूं, यहाँ पे देखो तो बताओ r plus one is equal to nine, तो देखो r plus one nine, तो r क्या होगा नाइन माइनस वन एट, तो नाइन का क्यूब माइनस क्या एट का क्यूब, तो देखो नाइन का क्यूब कितना होगा सेवन टू नाइन, एट का क्यूब कितना होता है पांच सौ बारह। तो बताओ ये आ रहा है क्या दो सौ सत्रह, देखो देखो सात, ये बच्चा दो में से एक गया एक और दो सौ सत्रह, यानी ये दो सौ सत्रह के इक्वल आ रहा है, आ रहा है ना। मैं कलर भी चेंज कर लेता हूं, तो देखो दो सौ सत्रह मैच कर रहा है, यानी एक्सटर्नल रेडियस है कितना नाइन। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर। देखो कभी भी बुक, देखो बुक में क्या होगा मैं बता रहा हूं, बुक में अब जब सोल्व करोगे इसको सोल्व करेगा, ए प्लस बी का होल क्यूब में ब्रेक करेगा, ए प्लस बी का होल क्यूब में ब्रेक करेगा, फिर क्वाड्रेटिक बनाएगा, फिर सोल्व करेगा। क्यों मैं करूं यार, हम क्योंकि हम स्मार्ट अप्रोच पे जा रहे हैं कि ऐसा नहीं क्वेश्चन को करना ही करना है, ऑप्शन का हिंट ले सकते हैं ना, तो ऑप्शन का हेल्प लो यार, नहीं होता फिर ये वेरीफाई कर लेते, क्योंकि हमें वन टू थर्टी तक तो क्यूब पता है ना। मैं हजार बार बोल चुका हूं कि भाई याद रख लो, अगर आप नहीं थाउजेंड टाइम बोल चुका हूं, अगर नहीं याद रख रहे हो तो वो आपकी गलती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, कलर भी मैंने चेंज कर लिया हूं ना, ठीक है। फोर वन नाइन पे आ जाओ। देखो फोर वन नाइन क्या दिया गया, water is flowing at a rate of five kilometre per hour through a pipe of diameter fourteen centimetre into a rectangular tank which is fifty metre long, इतना metre wide. Okay, the time taken for the rise in the level of water to be seven. अब देखो ध्यान से यार, ऐसे क्वेश्चन मैं कितनी बार बता चुका हूं, उसके प्रोसेस भी बता चुका हूं कि हमारे पास एक वाटर वाटर फ्लो कर रहा है, इस तरह से वाटर फ्लो पाइप है, जिसके बारे में देखो डायमीटर दिया गया फोर्टीन सेंटीमीटर। डायमीटर अगर फोर्टीन सेंटीमीटर है तो रेडियस कितना होगा सात, यहां तक हो गया। इसकी स्पीड के बारे में दिया गया है, स्पीड कितनी है, स्पीड है फाइव किलोमीटर पर आवर। मैंने बताया था स्पीड को एज ए आप क्या चूज करो, हाइट। जब भी ऐसा क्वेश्चन हो तो मैं बताया था कि स्पीड को एज ए ट्रीट करो हाइट, यानी हाइट कितना दिया गया है फाइव किलोमीटर पर आवर। अब फाइव किलोमीटर पर आवर है, उसको तो हमें चेंज करना पड़ेगा ना, बस हम उसको चेंज करेंगे और तो कुछ नहीं है। आगे बढ़ते हैं, इसका जो पानी फ्लो हो रहा है, क्योंकि ये स्पीड था, स्पीड को हम एज ए ट्रीट करेंगे हाइट। जो पानी फ्लो हो रहा है वो रेक्टेंगुलर टैंक में हो रहा है, ये एक रेक्टेंगुलर टैंक है, इस रेक्टेंगुलर टैंक की लंबाई लेंथ दी गई है 44 मीटर, ठीक है, लेंथ नहीं इतना मीटर लॉन्ग, 50 मीटर लॉन्ग है, लेंथ दिया गया है 50 मीटर, ब्रेड्थ दिया गया है वो है 44 मीटर, और इसकी जो वाटर का लेवल जो इसमें भरा हुआ है वो कितना है, यानी कि हाइट कितनी है 7 सेंटीमीटर।
तो बताओ, क्योंकि यही पानी इसमें इकट्ठा हो रहा है तो वॉल्यूम सेम करें। बताओ पाइप का वॉल्यूम क्या होगा, क्योंकि सिलेंडर के टाइप में है तो pi r square h, pi r square h. और हमें टाइम निकालना है तो लेट सपोज कितने टाइम में, तो लेट सपोज टी टाइम लगा, हम लेट सपोज टी टाइम मान रहे हैं, is equal to volume, volume ये इधर का वॉल्यूम क्या होगा, एल बी एच, क्योंकि रेक्टेंगुलर है, एल बी एच। अब देखो ध्यान से, पाई की वैल्यू हमें बाईस बाई सेवन तो लेनी ही पड़ेगी, और तो कुछ हम कर नहीं सकते इसमें ना। पाई की वैल्यू बाईस बाई सेवन। रेडियस देखो ध्यान से, यहाँ पे टर्म्स क्या है, देखो मीटर में है, यहाँ पे टर्म्स मीटर में, तो यहाँ भी टर्म्स ये सेंटीमीटर में है, तो इसको मीटर में बदल दूं तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलूंगा तो सेवन बाई कितना होगा, hundred metre, seven by hundred metre into height. Height के जगह पे हम क्या बोलेंगे इसको, देखो पांच किलोमीटर पर आवर है, किलोमीटर को मैं चेंज करूंगा मीटर में तो फाइव इंटू वन थाउजेंड मीटर होगा, यानी five thousand metre into time is equal to L B H, क्योंकि इधर सारे देखो fifty into forty four into ये सेवन सेंटीमीटर में, तो मीटर में इसको भी चेंज करेंगे तो सेवन बाई हंड्रेड, एक सेवन बाई हंड्रेड से एक बाई सेवन, क्यों? क्योंकि सारे टर्म्स हमने मीटर में कर दिया, इससे हमारा काम आसान हो जाए। चलो तो ये कैंसिल हो गया। अब आते हैं बाईस से टू टाइम्स में, एक सेवन से एक सेवन कैंसिल हो गया, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, पचास से पचास कैंसिल हो गया। टाइम कितना आया यहाँ पे सिर्फ बचा टू, यानी टू आवर लगा। जो भी टाइम किस में था, आवर में, तो टाइम दो आवर लगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। फोर वन नाइन का option number A correct answer हो जाएगा। यूनिट का कन्वर्जन हमेशा ध्यान रखो, अगर सारे को सारे टर्म को एक में करो फिर कैंसिल करो। मैंने यूनिट सेंटीमीटर को मैंने मीटर में कर दिया जहां सेंटीमीटर में था, ये पांच किलोमीटर में था, किलोमीटर को मीटर में करने के लिए थाउजेंड से क्या करते हैं मल्टीप्लाई, और ये जो आवर में था ये वाला यूनिट ये आवर में आ जाता, क्योंकि उसको तो हमने चेंज नहीं किया था, इसीलिए हमारा आंसर किसमें आया था, आवर में। तो यूनिट कन्वर्जन का खेल था और बाकी कुछ नहीं, बाकी कॉन्सेप्चुअल पोर्शन था। ऐसे क्वेश्चन में मैं हमेशा बोला हूं स्पीड को एज ए हाइट ट्रीट करोगे, कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। चलो next question number four twenty, the volume of a rain water that can be collected from one point five hectare of ground in a rainfall of five centimeter। देखो यार, फिर ये क्वेश्चन मेरे को बहुत अच्छा लगा क्योंकि बहुत सारे लोग इस क्वेश्चन के लैंग्वेज से डरते हैं, और जहां लैंग्वेज बैरियर आता है डेफिनेटली लैंग्वेज वाले क्वेश्चन होते हैं मेरे को पसंद आते हैं, क्योंकि लैंग्वेज से मजा आना चाहिए। क्योंकि जब आप मेंस के पेपर देने जाओगे ना तो जो चैलेंजिंग क्वेश्चन होते हैं अर्थमेटिक के, वो लैंग्वेज का ही खेल होता है, और लैंग्वेज पे आपकी कमांड हो गई तो लैंग्वेज की कमांड हो गई तो आप आसानी से क्वेश्चन करना शुरू कर दो। चलो अब इस क्वेश्चन में देखो ध्यान से पढ़ोगे ना तो सबसे आसान समझ में आएगा। सबसे पहले देखो हमें क्या चाहिए यार, वॉल्यूम चाहिए।
किसका? रेन वाटर का, यानी जो बारिश हो रही है, बारिश फॉल हो रही है। अब क्वेश्चन में कहा गया है कि जो पानी कलेक्ट किया गया रेन वाटर का वो कितना हेक्टेयर में, इतना हेक्टेयर ऑफ ग्राउंड। अब बताओ 1.5 हेक्टेयर, हेक्टेयर्स। अब सबसे पहले यहां पे समझो बात को, सबसे पहले समझो बात को, हमको चाहिए वॉल्यूम मीटर क्यूब में ना, तो हम पहले हेक्टेयर को चेंज करेंगे। अब देखो ध्यान से समझो बात को, कन्वर्जन मैं बता चुका हूं, milli centi deci metre deca hecto. अब देखो हेक्टो यहां पे आ रहा है, इसको लिखो वन, और मीटर कहाँ पे है, यहाँ पे ना, तो यानी वन हेक्टो इज इक्वल टू कितना, दो जीरो लगाओ, यानी हंड्रेड मीटर। वन हेक्टेयर मतलब यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे समझो बात को, हेक्टेयर्स है, हेक्टेयर्स का मतलब समझ में आया, milli centi deca, milli centi deci metre deca hecto kilometre. Hectares यानी कि यहाँ पे एरिया की बात की गई है। तो देखो ध्यान से, यहाँ पे क्योंकि हमें चाहिए, जब इसको हम करेंगे कन्वर्ट किसमें करेंगे, मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे। तो जब ये मीटर है, मीटर स्क्वायर में करेंगे तो वन थाउजेंड दो जीरो और बढ़ा देंगे, यानी इतना मीटर स्क्वायर हो जाएगा। क्योंकि हमें इसका, क्योंकि कितना एरिया में हमने, देखो हम फाइंड आउट कर रहे हैं कि इतना एरिया में हमने पानी कलेक्ट किया, तो 1.5 हेक्टेयर को हमें मीटर स्क्वायर में चेंज करना है। तो बताओ मीटर स्क्वायर में, मीटर में करेंगे तो ये मीटर स्क्वायर में करेंगे तो दो जीरो और बढ़ा देंगे, यानी वन हेक्टेयर, वन हेक्टेयर की बात करूं, वन हेक्टेयर में इतना मीटर स्क्वायर होता है, तो 1.5 हेक्टेयर में कितना होगा, 1.5 इंटू कितना, इतना मीटर स्क्वायर हो गया। अब समझो बात को, ये क्या आया, एरिया, यानी कितना एरिया में पानी इकट्ठा हुआ, और जो रेनफॉल हो रहा है वो कितनी 5 सेंटीमीटर तक हुआ, यानी ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, हाइट, यानी बारिश कितनी सेंटीमीटर तक हुई, उसकी हाइट 5 सेंटीमीटर। तो आप जानते हो वॉल्यूम होता क्या है, एरिया ऑफ बेस इंटू क्या होता है, हाइट। तो एरिया बेस का है इतना, एरिया हमारा कितना है, इतना। चलो तो मैं लिख देता हूं 1.5 इंटू इतना मीटर स्क्वायर, उसमें हाइट, अब देखो हाइट 5 सेंटीमीटर है, क्योंकि हमें चाहिए था मीटर क्यूब में, ये तो मीटर स्क्वायर हो गया, ये सेंटीमीटर में है, इसको मीटर में करने के लिए 100 से भाग देंगे तो ये भी मीटर आ गया, मीटर इंटू मीटर स्क्वायर क्या बनेगा, आंसर मीटर क्यूब, जो हमें चाहिए था वो बन जाएगा। बस सोल्व कर लेते हैं। देखो यार दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। अब देखो ध्यान से समझो बात को, 15 इंटू फाइव सेवेंटी फाइव यानी सेवन पॉइंट फाइव इंटू क्या 100, हटा दो यार, ये 10 हो गया, एक जीरो से एक जीरो यानी 750 मीटर क्यूब, इतना क्या हुआ, वॉल्यूम हुआ रेन वाटर का, यानी कौन सा आंसर मैच कर गया यार, option number B is the right answer. अच्छा क्वेश्चन था, लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन था। बहुत सारे लोग, एक तो यूनिट का खेल था, यूनिट के खेल के बाद फिर लास्ट में यूनिट का खेल, वॉल्यूम क्या होता है, area of base into height, तो उसी के थ्रू हमने क्वेश्चन को कर लिया। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पहली बार में बहुत सारे लोग इस क्वेश्चन को गलत करते हैं, इसलिए मैंने डबल स्टार या ट्रिपल स्टार मार्क कर सकते हो आप, अगेन एंड अगेन इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। वीडियो सेशन पसंद आए तो वीडियो को क्या कर दीजिएगा, एक मिनट, वीडियो सेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट्स में आप रिप्लाई कर सकते हो कि इस सीरीज से आपको हेल्प मिला या नहीं। थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.